तो यहाँ पे हमें हाइट फाइंड आउट करनी है एक सॉलिड सर्कुलर सिलेंडर की, जिसका टोटल सरफेस एरिया दिया गया है 660 सेंटीमीटर स्क्वायर एंड इसकी रेडियस दी गई है यहाँ पर हमें 5 सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ इसकी रेडियस। तो रेडियस क्या है, ये 5 सेंटीमीटर है और इसका जो टोटल सरफेस एरिया है वो कितना दिया गया है 660 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे मैं फॉर्मूला अप्लाई कर लेता हूँ total surface area of cylinder. तो ये होता है हमारे पास two pi r into r plus h, ठीक है, 660 आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे पाई की वैल्यू मैं ले लेता हूँ ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, तो ये आ जाएगा मेरे पास टू मल्टीप्लाई में ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। यहाँ पे रेडियस दी गई है हमको फाइव, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव प्लस में एच हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है, तो it is equal to six hundred sixty. तो मैं क्या कर लेता हूँ यहाँ पे ना, जो इस फाइव प्लस एच के साथ मल्टीप्लाई में दिया गया है उसको मैं ट्रांसपोज कर देता हूँ, यहाँ पे जो भी चीज़ें दी गई हैं फाइव प्लस एच के अलावा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फाइव प्लस एच छोड़ देता हूँ बस, it is equal to six hundred sixty. तो सेवन क्या है यहाँ पे डिवीजन में है तो उधर जाके मल्टीप्लाई में आएगा, और ये टू ट्वेंटी टू और फाइव ये यहाँ पे मल्टीप्लाई में है तो इधर आके डिवाइड करेंगे इसको, ठीक है, ट्रांसपोज करके। तो मैं इसको डिवाइड कर लेता हूँ यहाँ पे ट्वेंटी टू थ्री सा ये आ गया, और हमारे पास फाइव सिक्स ज़ा थर्टी एंड टू थ्री ज़ा सिक्स, तो ये आ गया twenty one. Five plus h आया है हमारे पास कितना ट्वेंटी वन, तो एच की वैल्यू मैं निकाल लेता हूँ यहाँ से ट्वेंटी वन एंड फाइव यहाँ पे प्लस का है तो उधर आके माइनस का होगा, तो ये आ जाएगा सिक्सटीन सेंटीमीटर। तो इस सिलेंडर की जो हमारे पास हाइट आई है ना वो आई है सिक्सटीन सेंटीमीटर।